So very good morning to all of you. मेरा नाम है मानस पांडे और UP Academy for Civil Services में मैं आपका स्वागत करता हूं। आज ये मैथमेटिक्स का दूसरा चैप्टर रेखा गणित। आप में से कई लोगों ने बोला कि पहले आप रेखा गणित पढ़ाइए, फिर बीज गणित पढ़ाइए, फिर अंक गणित पे आइए। देखिए अंक गणित आपको बहुत जगह से आप लोग पढ़ते भी होंगे, जाहिर सी बात है, मुझे पता है, मैं खुद पढ़ता था तो आप भी पढ़ते होंगे, मुझे इसमें कोई दिक्कत नहीं। मैं हाँ, मैं एक अपना शुरू कर रहा हूँ, ये प्योरली है UP लेखपाल के लिए, याद रखिए UP triple S C के एग्ज़ाम्स के लिए हैं रेखा गणित में, और ये भी प्योरली बेस्ड है आपके सिलेबस पे। आपके सिलेबस में त्रिभुज दे रखा है, त्रिभुज का परिमाप दे रखा है, तो मैं उसी परिमाप के हिसाब से purely based on the syllabus मैं आपको हर क्वेश्चन कराऊंगा। और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो कि मैं आपको बताऊंगा भी। मैं आपको बता दूं, मैंने Telegram Channel शुरू कर दिया है सिर्फ इसलिए ताकि जो नोट्स है या कोई क्वेश्चन या कोई न्यूमेरिकल जो है आपको जब मैं दूं तो वो टेलीग्राम पे दूंगा, आप लोग वहाँ पे सॉल्व किया करिए, ठीक है। कोई प्रैक्टिस सेट है, चूँकि देखिए एक बुक से हर चीज़ नहीं हम कवर कर सकते, मेरी बात को ध्यान से सुनिए, हम एक बुक से कभी भी हर चीज़ को नहीं कवर कर सकते, इसलिए जिस बुक से मुझे जो अच्छा लगेगा या जो मैं पढ़ा रहा हूँ इसकी एक्सरसाइज मैं आपको टेलीग्राम पे दे दिया करूँगा। अब पता नहीं मैंने आज तक कभी यूज़ नहीं किया था, first time I am using Telegram, सिर्फ इसलिए ताकि आपको मैं PDF नोट्स जो Gramin Bharat है उसकी और मैथमेटिक्स की दे पाऊँ, अगर कोई सीरीज़ है तो उसको शुरू कर पाऊँ, ठीक है। तो let's start. अब हम लोग बिना समय बर्बाद किए हुए मैथमेटिक्स में रेखागणित स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आइए पहले कि हम लोग शुरुआत करें, मैं आपको एक कोट से शुरुआत करता हूँ, देख लीजिए। पुस्तकया तु या विद्या परहस्तगतम धनम कार्यकाले समुत्पन्ने न तद विद्या न तद धनम। इसका मतलब क्या, याद रखिए जो किताबों में विद्या है उसको याद करना भी बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। किताब में विद्या तो पढ़ी, पूरी किताब में 500 पेज हैं <laughs> है कि नहीं, तो उसको याद करना बहुत ज़रूरी है। ठीक वैसे ही किसी अपने पास खराब परिस्थिति के लिए पैसे बचा के रखना भी उतना ही ज़रूरी है। ये दो काम बहुत ज़रूरी हैं। पहला तो किताब में रखी विद्या को आपको रटना, दिमाग में डालना बहुत ज़रूरी है, और दूसरा कुछ पैसा अपने पास बचा के रखना ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि अगर समय आने पे ये काम ना दिए तो न सतद विद्या न तद धनम। क्योंकि ज़रूरत पड़ने पे ये बताइए, जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठेंगे तो किताब थोड़े ना आएगी आपके लिए, टल्ले में खुली हूँ लिख ले, ऐसा नहीं करेगी किताब, आपको रटना पड़ेगा। तो प्लीज़ मैथमेटिक्स के भी कुछ ऐसे टर्म्स हैं जो कि आपको रटने पड़ेंगे। ठीक वैसे ही याद है कि किसी को आपने पैसा दे डाला, ज़रूरत के टाइम पे आपको कभी काम नहीं मिलेगा, कभी आपको वापस पैसा नहीं मिल सकता। इसलिए याद रखिए, न सतद विद्या न तद धनम। ज़रूरत पड़ने पे आपको दो चीज़ें हमेशा, कुछ पैसे अपने पास रखिए और जो किताबों में विद्या है उसको रटने की भी कोशिश करिए। तो आइए रेखा गणित हम लोग स्टार्ट करते हैं। अपना पहला टॉपिक है, याद रखिएगा, त्रिभुज। एकदम प्योर टू द पॉइंट हम लोग त्रिभुज से शुरू कर रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बेसिक बता देता हूँ, हो सकता है आप में से 90% लोग इससे वाकिफ़ हों, लेकिन जो 10% हैं, देखिए टीचर अच्छा वो नहीं जो टॉपर को टॉप करा दे, बहुत अच्छे लड़के को टॉप करा दे। टीचर अच्छा वो है जो एक ज़ीरो क्लास के लड़के को पास करा दे। मैं इस चीज़ में ज़्यादा विश्वास रखता हूँ। मेरे सारे बीटेक के बच्चे यही जानते हैं, जो टॉपर है वो तो ऑलरेडी पढ़ के पास हो सकता है, लेकिन वो बच्चा जो कि थोड़ा सा कमज़ोर है, कमज़ोर का मतलब ये कतई नहीं कि यार पढ़ने में कमज़ोर है, कोई भी आदमी कमज़ोर नहीं होता। कमज़ोर का मतलब वो पढ़ने में उसका मन कम लगता है, किसी और चीज़ में मन लगता होगा, लेकिन पढ़ने में अगर कम मन लगता है तो मैं सिर्फ उनके लिए हूँ, उनको मैं पास कराने की जिम्मेदारी लेता हूँ। यही काम मैं हर जगह करता हूँ, तो यहाँ भी शुरू करता हूँ। आइए, त्रिभुज पढ़ने के पहले मैं कुछ बेसिक चीज़ें आपको बता दूँ बहुत साफ-साफ शब्दों में। सबसे पहला ये क्या है, इसको बोलते हैं बिंदु। क्या बोलते हैं? बिंदु। इंग्लिश में बोलते हैं क्या? पॉइंट बोलते हैं, ठीक। अब ये देखिए, ये एक बिंदु, दो बिंदु, तीन बिंदु, चार बिंदु, पाँच बिंदु, छः बिंदु, ऐसे अनगिनत बिंदु को मिला दीजिए, ये क्या बन गई? ये एक लाइन बन गई। क्या बन गई? रेखा या लाइन बन गई। तो अगर आपसे कोई पूछे पॉइंट दिख रहा है आपको, ठीक है, वेरी गुड। लाइन क्या है? लाइन कई सारे बिंदुओं का एक सीधे एक सीक्वेंस में कई सारे बिंदुओं को मिला दीजिए तो उसी को क्या बोलते हैं? लाइन बोलते हैं। हिंदी में क्या बोलते हैं? रेखा बोलते हैं। तो अब ये बताइए, एक ये है आपके सामने रेखा, दिख रही है पक्का? वेरी गुड, ठीक है। इसको बोलते हैं क्या? रेखा। अभी हम लोग इस पे आएंगे दो मिनट में। एक और छोटी सी, आप अपनी घड़ी को देखिए, ये आपके घर में घड़ी है, ठीक है। इस पॉइंट से अगर आप यहाँ से चल के वापस यहाँ तक आ जाते हैं तो याद रखिए, जब आप एक जगह से शुरू करके एक पूरा गोल घेरा यहाँ से शुरू करके यहाँ वापस आ जाते हैं तो आप कितने डिग्री घूमते हैं? याद रखिएगा तीन सौ साठ डिग्री। अब आप में से कुछ लोग बोलेंगे यार ये बच्चों की तरह क्यों पढ़ा रहे हो? जानबूझ के पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि लेखपाल के एग्जाम में हाई स्कूल लेवल की मैथमेटिक्स है, ये टॉपर एसएससी सीजीएल की मैथमेटिक्स नहीं है। Please remember it and mind it, ये कोई इंटर लेवल की मैथमेटिक्स नहीं है, this is purely of a mathematics of high school. तो मैं आपको ये पढ़ा रहा हूँ ताकि आपको थोड़ी-थोड़ी चीज़ें भी याद रहेंगी। तो जो लोग पढ़ने में अच्छे हैं प्लीज़ मत ध्यान दीजिए, स्किप करके आगे बढ़ जाइए, लेकिन जो पढ़ने में अभी थोड़ा सा जिनकी मैथ्स कमज़ोर है उनके लिए है। देखिए अगर हम एक सर्किल में, ये देखिए ये पूरा है, एक घड़ी है आपकी, ये क्या है? घड़ी। अपनी घड़ी में देखिए अगर आप यहाँ से, ये बारह लिखा रहता है, बारह से चल के कोई घड़ी वापस पूरा घूम जाए तो कितनी डिग्री होती है? तीन सौ साठ डिग्री होती है, ठीक है ना, याद रहेगा ना। अब अगर इसको हाफ कर दीजिए तो इसको बोलते हैं एक सौ अस्सी डिग्री। तो इसका मतलब याद रखिएगा ये एक लाइन है, इस लाइन के बीच में एक पॉइंट है, क्या है? ओ। एक ये लाइन है, इस लाइन के बीच में एक पॉइंट है ओ। अगर मैं आपसे पूछूं कि एक भाई साहब ए हैं, वो यहाँ से चलें और यहाँ तक, समझ रहे हैं, ऐसे पूरा, ये कितना एंगल है, ये एंगल कितना है बताइए। अगर कोई चीज़ ऐसे पूरा एक राउंड नाच जाए तो वो तीन सौ साठ डिग्री होती है। तो ये बताइए ये पूरा है कि आधा है? आधा है, इसका मतलब कितनी डिग्री हो जाएगी? अस्सी डिग्री। इधर से अगर कोई ये बताइए, ये अगर कोई घूमे तो ये कितना हो जाएगा? एक सौ अस्सी डिग्री, पक्का।
पहली चीज़ लाइन, बिंदु क्या होता है, दूसरी चीज़ लाइन क्या होता है, तीसरी चीज़ लाइन पे बना हुआ कोई पॉइंट है तो उस पर ये बोलते हैं एंगल। इसको बोलते हैं क्या? एंगल या कोण, याद रखिएगा। क्या बोलते हैं? कोण या फिर एंगल। पक्का? किसी को कोई डाउट हो तो प्लीज़ पूछते रहिएगा। अब हम लोग जरा सा आगे इसके एक पॉइंट और आगे बढ़ते हैं। अब आपको एंगल पढ़ लिया आपने, सब कुछ पढ़ लिया, रेखा समझ में आ गया, तो अब बात आ जाइए रेखा पे। मान लीजिए एक ये रेखा है, इसके जस्ट बराबर में ये दूसरी रेखा है। ध्यान से सुन लीजिए, एक ये रेखा है और एक ये रेखा है। ये रेखा ए है, ये रेखा बी है। दो लोग हैं, ये दोनों लोग इस रास्ते में हैं। ये बताइए क्या दोनों एक दूसरे को काट सकती हैं? नहीं। क्या आगे किसी भी जगह पे काट सकती हैं? नहीं। इसको मैं बीस हज़ार किलोमीटर तक भी ले जाऊं तो ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को नहीं काट सकती और एक दूसरे के बराबर चल रही हैं। ऐसा नहीं कि ये इधर भाग जाए, ये इधर भाग जाए, ये कहाँ चल रही हैं? एक सीधे लाइन पे चल रहे हैं। तो ऐसी रेखाओं को बोलते हैं समांतर, समानांतर, समानांतर रेखाएं। क्या बोलते हैं? समान अंतर, समान अंतर पे रखी हुई रेखाएं। पक्का? हाँ कि ना? वेरी गुड। ठीक, अब देखिए इसको बोलते हैं समानांतर रेखाएं। दो समानांतर रेखाएं एक दूसरे के साथ चल रही हैं। ठीक है, ये हैं समानांतर रेखाएं, ये है एक सिंगल लाइन। अगर इतना कोई घूमे तो उसको 180 पूरा घूम जाए तो 360। ठीक है, इसका मतलब घड़ी की सुई कितना डिग्री घूमती है? 360 डिग्री घूमती है। कितनी देर में? जल्दी से बताइए, 12 से 12 पे पहुंचे तो कितनी घंटे घूमती है? भाई इधर से शुरू करिए 180 और इधर 180, मेन अपना है एंगल से। ठीक, तो अब देखिए यहाँ पे ये रेखा हो गई, ये हो गई समानांतर रेखाएं। अब एक और चीज़ आ जाइए, एक रेखा ये है, अच्छा ये सीधी रेखा है, याद रखिएगा ये कैसी रेखा है? सीधी रेखा। एक ये सीधी रेखा और एक ये सीधी रेखा, याद रखिए। जब दो सीधी रेखाएं एक दूसरे को ऐसे काटती हैं, सबसे पहला, अब आप लोग इसको लिखना भी शुरू कर सकते हैं, सबसे पहला पॉइंट नंबर वन, दो सीधी रेखाएं अगर एक दूसरे को किसी पॉइंट ओ पे कट कर रही हैं, देखिए स्ट्रेट लाइन है, याद रखिएगा ये कैसी लाइन है? स्ट्रेट लाइंस। कितनी है? दो, एक दूसरे को प्रतिच्छेदित, प्रतिच्छेदित, देखिए हिंदी मेरी थोड़ी भी कमज़ोर नहीं है, इंग्लिश मेरी उतनी ही अच्छी है, ठीक है। दो रेखाएं एक दूसरे को किसी पॉइंट पे प्रतिच्छेदित करती हैं, इसका मतलब इंटरसेक्ट करती हैं। तो याद रखिएगा आमने सामने के कोण बराबर होते हैं, ये ए और ये बी। तो ये बताइए angle A is equals to angle क्या जल्दी बताइए, angle A is equals to angle B. ये एंगल का साइन है। एंगल को कैसे दिखाते हैं? ऐसे। ये किसका साइन है? एंगल का साइन है। तो इसका मतलब दो लाइन एक दूसरे को कट कर रही हैं तो दोनों के आमने सामने, आमने सामने, याद रखिएगा, angle A should be equal to angle B, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, अच्छा ये बताइए ए बी के बराबर है तो क्या ये एक दूसरे के सामने नहीं है? ऑब्वियसली है। तो सी किसके बराबर हो जाएगा? एंगल सी बराबर हो जाएगा एंगल डी के। दूसरा पॉइंट, ठीक है, पक्का। ये पूरा मिला के कितना एंगल है जल्दी से बताइए? 360 डिग्री, पक्का। अब देखिए पॉइंट नंबर तीन पे आ जाइए। पॉइंट नंबर तीन क्या कहता है? ये आपके सामने एक लाइन पड़ी हुई है, ध्यान से देखिए, ये, ये पॉइंट है ओ। इस पॉइंट ओ पे अगर ये एंगल ए है तो आपसे कोई पूछे ये वाला एंगल कितना होगा, बताइए। अभी मैंने आपको दो मिनट पहले बताया, अगर ये एंगल ए है तो ये वाला एंगल कितना होगा। तो इसको आपको ऐसे समझना है कि अगर एक सीधी लाइन दिख रही है यहाँ से यहाँ तक, तो ये कितना एंगल है? 180, यहाँ से यहाँ तक 180। तो इतना अगर ए हो गया तो बचा वाला कितना हो जाएगा जल्दी बताइए? 180 माइनस ए, ये कौन सा एंगल हो जाएगा? ये वाला एंगल, पक्का ना। ये सारे मैं प्रमेय पढ़ा रहा हूँ, अभी मैं आपको न्यूमेरिकल नहीं करा रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ प्योरली मैं आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ। दो क्लास में कॉन्सेप्ट, बचे चार क्लास में प्योर न्यूमेरिकल हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। प्लीज़ कोई भी डाउट हो तो बता दीजिएगा, अच्छा लगे तो भी बताइएगा, बुरा लगे आप तो भी मुझे बताइएगा, ठीक है। तो ये पहला कॉन्सेप्ट हुआ रेखाओं का। रेखाओं में एक और चीज़ है, जल्दी से मैं आपको उसको दिखा देता हूँ। आपके सामने ये दो समानांतर रेखाएँ दिख रही हैं, ठीक है। अगर इस समानांतर रेखाओं पे याद रखिएगा, ये दो समानांतर रेखाएं पड़ी हैं, एक ये और एक ये। इस समानांतर रेखाओं को दोनों को एक तीसरी रेखा ऐसे कट करती है, तीसरी रेखा, ये एक तीसरी रेखा याद रखिएगा। तो ये कोण और ये कोण याद रखिएगा, ये ए ये बी, इन दोनों को बोलते हैं संगत कोण। क्या बोलते हैं? संगत कोण, या इंग्लिश में बोलते हैं कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स। क्या बोलते हैं? करस्पॉन्डिंग एंगल। तो दो सीधी रेखा को जब कोई एक तिरछी रेखा काटती है तो करस्पॉन्डिंग एंगल आपस में क्या होते हैं? बराबर होते हैं। ये हो गया अगला पॉइंट। क्या यही करस्पॉन्डिंग एंगल होगा? नहीं, और भी होगा करस्पॉन्डिंग एंगल। इसके करस्पॉन्डिंग एंगल क्या होगा? ये सी डी। तो इसका मतलब एंगल सी किसके बराबर हो जाएगा? एंगल डी के। और क्या करस्पॉन्डिंग एंगल दिख रहा है ये बताइए? ई और एफ, कौन कौन किसके करस्पॉन्डिंग है? ई करस्पॉन्डिंग का मतलब एक जगह पॉइंट पे, जैसे ये है वैसे ही यहाँ पे ये है, तो एंगल ई बराबर क्या हो जाएगा? एंगल एफ, पक्का। और अगला करस्पॉन्डिंग ये बताइए जी और एच, तो एंगल जी बराबर एंगल एच। प्लीज़ अगर आपको ज़रूर लगे, ज़रूरी लगे तो लिखिएगा, आपको ना ज़रूरी लगे तो मत लिखिएगा, लेकिन ये बहुत मैटर करते हैं। याद रखिए छोटी-छोटी चीज़ों से मैथमेटिक्स के न्यूमेरिकल गलत हो जाते हैं। आप बहुत बड़े योद्धा क्यों ना हो, मैं बिल्कुल भी, देखिए आप में से कई, कई लोग ज्ञान देते हैं, मैं बस इतना कहता हूँ कि मैं बिल्कुल भी ज्ञानी नहीं हूँ। मुझे अगर लगेगा कि आप मुझसे ज़्यादा समझदार हैं तो मैं आपसे सीख लूँगा। हर आदमी से, चाहे वो जैसा भी हो, उससे अच्छी चीज़ें ले लीजिए, बुरी चीज़ें छोड़ दीजिए। आगे बढ़ने का यही तरीका है। अब आ जाइए, एक हो गया, ये बताइए संगत कोण, तो संगत कोण सबको क्लियर हो गया। अब एक और चीज़ देख लीजिए, अगला पॉइंट सेम ही चीज़ है, एक ये हो गया और एक ये हो गया। अब बताइए ये कैसी लाइनें हैं, ये कैसी लाइनें हैं? ये सीधी लाइनें हैं, इसको कौन सी लाइन बोलते हैं? समानांतर रेखाएं। क्या बोलते हैं? समानांतर रेखाएं। ये दोनों समानांतर रेखाएं हैं। इनको कोई एक रेखा ऐसे तिरछी इस तरीके से काटे, ठीक। तो ये बताइए ये कोण क्या कहलाते हैं? ये बी है, ये ए है, ये क्या कहलाते हैं? संगत कोण या करस्पॉन्डिंग कोण, ठीक। लेकिन अब जो मैं बता रहा हूँ उसको ध्यान से देखिए। संगत कोण आपको समझ में आ गया है। जो एक के अंतर पे देखिए ये और ये, ये एल ये एम, इनको बोलते हैं एकांतर कोण। याद रखिएगा, जब दो रेखाओं को, जब दो सीधी समानांतर रेखाओं को एक तिरछी लाइन काटे तो इन दोनों को बोलते हैं एकांतर कोण, angle M and angle L. क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं जल्दी बताइए। अल्टरनेट एंगल इंग्लिश में, एकांतर कोण हिंदी में, पक्का। तो याद रखिएगा, जब दो सीधी समानांतर रेखाओं को एक लाइन ऐसे काटती है तो संगत कोण, सभी संगत कोण आपस में बराबर होते हैं। ठीक उसी तरीके से जब दो सीधी लाइन को एक तिरछी लाइन काटती है तो जो एकांतर कोण होते हैं वो भी बराबर होते हैं। इसका मतलब कोण एल बराबर कोण एम। ये बताइए क्या ये भी तो एकांतर होगा फिर जे के, तो ये बताइए कोण जे किसके बराबर होगा, कोण के के, हाँ कि ना? वेरी गुड। अगर आपको बस इतना समझ में आ गया है तो अब आप हम लोग त्रिभुज पढ़ने के लायक हो चुके हैं, ठीक है। इतना ही चीज़ें देखिए, मैं सिर्फ उतना पढ़ा रहा हूँ जितना आपके काम का है। मैं बहुत डिटेल में आपको कक्षा एक की गणित थोड़ा ना पढ़ाऊँगा, है कि नहीं? हाँ, तो आपको थोड़ा बहुत ये समझना नहीं, देखिए ज़रूरत पड़ेगी तो मैं वो भी पढ़ाऊँगा, आप बताएंगे उस हिसाब से मैं वो भी पढ़ाऊँगा। मैं फिर बता दूँ, मैं थोड़ा इकतीस तारीख तक ही बिजी हूँ, उसके बाद मैं प्योर खाली हूँ, तो मैं आपको सब कुछ पढ़ाऊँगा, ठीक है। अब आ जाइए, वो हो गया। अब जल्दी से मुझे आप सभी लोग बताएंगे, यहीं पे अपनी ही कॉपी में आप करके देखिए, एक सीधी लाइन है ये, अगर ये एंगल सिक्सटी है अगर ये एंगल 60 है तो ये बताइए ये एंगल कितना है, 60 डिग्री। अच्छा, ये एंगल का क्या कॉन्सेप्ट है पता है आपको? नहीं पता, मैं बताता हूँ एंगल का क्या कॉन्सेप्ट रहता है। एक होता है ये देखिए, अब आपको ये याद करना पड़ेगा, ठीक, इस पॉइंट को बोलते हैं ओ। जब हम यहाँ पे ये लाइन बोलते हैं ज़ीरो डिग्री, ध्यान से सुन लीजिए, ये लाइन है ज़ीरो डिग्री। जैसे जैसे हम इधर से बढ़ते हुए यहाँ पहुँचेंगे तो वैसे वैसे एंगल बढ़ेगा, इसको बोलते हैं 90 डिग्री। और इधर बढ़ते रहेंगे तो ये कितना पहुँचेगा, ये है होता है 180 डिग्री। और आगे बढ़ेंगे तो 270 डिग्री, और आगे बढ़ेंगे तो 360 डिग्री। ठीक है, ये एंगल का एक सिस्टम होता है, आप इसको याद रखिए। जो लोगों को थोड़ा भी मैथमेटिक्स में कंफ्यूजन है वो याद रखिएगा। ज़ीरो से शुरू करते हैं। अच्छा, ये ध्यान रखिएगा, आम तौर पे जब एंगल को हम लोग एंटी क्लॉकवाइज ही लेते हैं उसी को हम लोग पॉजिटिव मानते हैं। मेरी बात याद रखिएगा, जब भी कभी आपसे कोण बनाने को कहें तो कभी ऐसे क्लॉकवाइज कोण मत बनाइए, हमेशा कोण कैसे बनाया जाता है, एंटी क्लॉकवाइज बनाना चाहिए। कैसे बनाना चाहिए, घड़ी के चलने की विपरीत दिशा में, ठीक है, उल्टा, anti clockwise. So that's all about today. तो अब अगर आपसे कोई पूछ रहा है कि ये एंगल देखिए, ये है ज़ीरो, ये है नब्बे, अच्छा चलिए बताइए अगर ये तीस है तो ये कितना होगा, बताइए जल्दी से। अगर ये तीस है, ये वाला सिर्फ इतना एंगल तीस है तो ये कितना होगा। देखिए ये दोनों मिला के है नब्बे, अगर ये तीस है तो बचा वाला क्या हो जाएगा, नब्बे माइनस तीस बराबर साठ। ठीक है, अब ये पहली क्लास हुई किसकी, रेखागणित की। अगली क्लास में हम लोग पढ़ेंगे त्रिभुज प्योरली, फिर हम लोग पढ़ेंगे चतुर्भुज। फिर आपके सिलेबस का जो मेन पार्ट है वो है त्रिभुज का परिमाप, चतुर्भुज का परिमाप, समानांतर चतुर्भुज का परिमाप, रोम्बस जितने भी हैं, ये जितने भी चल रहे हैं, ठीक है, ट्रपेजॉइड, ट्रपे, ट्रेपेजियम या ट्रेपेजॉइडल अगर कोई रेक्टेंगल बना हुआ है तो उसके बारे में, तो ये सारी चीज़ें हम लोग इसी चैप्टर में पढ़ेंगे। छः से सात वीडियो बनेंगे इस चैप्टर के। कोशिश कर रहा हूँ कि थोड़े लंबे बने, लेकिन फिर भी याद रखिए एक लिमिट होती है घर पे, मेरे फ़ोन की भी मेमोरी की भी एक लिमिट है। मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर कि आपको कैसा लगा ये क्लास, ठीक, खासतौर से वो लोग जिनकी मैथ्स कमज़ोर है। अच्छा लगे तो भी कमेंट करिएगा, बुरा लगे तो भी कमेंट करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.